दोस्तों नुबीबिया से लाए गए चीतों को मद्ये बर्देश के कुनो पालपुर अभरन्य में बने क्वारंटाइन में छोड़ा गया है इसकी चच्चा देश में हर और है लेकिन क्या आपको मालूम है कि चीते ही नहीं बारत के के जानवर विलोक तो हो चुके हैं आईए ऐसे ही कुछ विलोक तो हो चुके जीव चंतूं के बारे में जानते हैं दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दें और चानल को अभी तक सब्स्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्स्राइब कर लें और बैल आकन को प्रेस करना मत बूलना वही सरी सरप और उबिचार की अठारा परजातियां गंबी रूप से विलुक तो हो चुकी हैं तो आएए जानते हैं ऐसी कौन सी परजातियां हैं जो विलुक तो हो चुकी हैं बातिय अरोच ये भारत के गरम और शुष के शेतरों में रहते थे इनकी उचाई 6.6 फीट और वजन एक हजार किलो ग्राम था भारतिय बाइसन या गोर भारत में पाई जाने वाले जंगली मुवेशियों की सबसे बड़ी प्रजाती है जेबू और गोर भारतिय मुवेशी हैं जो विलुक तो हो रहे हैं बातिय औरोच के समान हैं सुमत्रन गेंडे सुमत्रन गेंडे को विलुक तो होने वाले जनुरों में से एक गोश्चित किया गया है ये गेंडा दो सिंगुवाला सबसे चोटा गेंडा है ये केबल 275 से कम संख्या में अनुमानी थे हैं और भारत के पड़ोसी देशों में पाई जाते हैं हिमालिय बेटर ये पक्षी अंतिम बार मसूरी में सन 1800 स्टाटस में देखा गया था ये मद्य माकार का पक्षी कभी उत्रखंड में पाया जाता था ये भारत में सबसे सुन्दर पक्षियों में से एक थी पिंक हैडे डक्ट एक बड़ी डाइविंग ब्लैक लिश्ट ब्राउन डक्ट थी लंबे गदन वाली बदर को एक बार पूरे बारत में पाया जाता था मलावार स्वेट साथ किलो की स्वेट बिली पच्चिम गाड के तट पर पाई जाती थी 1990 के बाद इसे कभी नहीं देखा गया चीते कैसे विलुक्ट हुए दोस्तो बीसमी शतावदी में भारती चीतों की आबादी में तेजी से गरावट आई साल 1918 से 1905 के बीच 200 चीते आयात भी किये गए कहा जाता है कि 1907 में कोरिया के राजा रानुज परताब सिंग देव ने देश के आखरी तीन चीतों का शिकार कर उन्हें मार दिया 1952 में भारत सरकार ने अधारिक रूप से चीतों को भारत में विलुक्त गोशित कर दिया दोस्तो वीडियो कैसे लगी कमेंट वाक्स में ज़रूर बताना वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना और अगर अब ही तक आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब ने किया है तो प्लीज सबस्क्राइब कर ले और बैल आक्कन को प्रेस करना ना भूले दोस्तों मिलते हैं ऐसी किसी बडियो वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर